हेलो फ्रेंड, राम आ रहे हैं तो कुछ न कुछ हमें स्पेशल बनाना ही चाहिए। ये आज की रेसिपी है रामलला के लिए। यहाँ पे हम लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे डेढ़ कप बेसन, एक पिंच डालेंगे हम बेकिंग सोडा और इसे मिक्स करके इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें एक बैटर तैयार करना है। इसका पानी हमें एक साथ बिल्कुल नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा ही करके डालेंगे। देखिए मैं डेढ़ कप बेसन से बहुत सारी मिठाई बनाने वाली हूँ, वो भी श्री रामलला के लिए। आप क्या बना रहे हैं रामलला के लिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। देखिए इसका बैटर अभी थिक है, इसमें लम्स नहीं रहे हैं। अभी थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको हमें अभी पतला बैटर करना है। सबसे पहले आप सभी को 22 जनवरी प्राण प्रतिष्ठा के लिए बहुत बहुत ढेर सारी हार्दिक शुभकामना और सभी को जय श्री राम। देखिए इसका बैटर हमारा एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। इसे एकदम पतला कर लिया है और इसका देखिए बूंद बूंद टपकने लगा है। देखिए मैं इसे चेक कराती हूँ आपको बैटर हमारा ठीक हुआ है कि नहीं। देखिए एकदम से बूंद बूंद जैसा टपक रहा है। इसमें थोड़ा पानी और डाला है। अब एकदम परफेक्ट वाला हमारा बैटर बन के तैयार हो चुका है। आपका बैटर ठीक बन गया ना तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। और बैटर में थोड़ी सी भी कमी आ गई, पतला या गाढ़ा हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। देखिए मैं चम्मच से टपका के दिखा रही हूँ, एक एक बूंद गिर रही है और इसमें लाइन खींच के देखिए बिल्कुल एकदम लाइन कोट बनना है और इसका बैटर का बूंद बूंद गिर रहा है। हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। चलिए इसे कर लेते हैं एक गिलास में ट्रांसफ़र। मैंने थोड़ा ही बैटर ट्रांसफ़र किया है गिलास में, आधा गिलास लिया है यहाँ पर। गैस पे हम चढ़ाते हैं कढ़ाई। इसमें मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था ये ऑयल। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है, आप चाहें तो देसी घी का यूज़ कर सकते हैं। देसी घी का यूज़ करेंगे तो और अच्छा रहेगा। अब गिलास से हम थोड़ा-थोड़ा बैटर डालेंगे और बूंदी को झारेंगे और हल्का हल्का डैप डैप भी करना है। देखिए आपकी कितनी गोल मटोल बूंदी बनके तैयार होंगी। इस समय हम कर देंगे गैस की फ्लेम को हाई और बूंदी को अच्छे से थोड़ा चलाएँगे। इसे क्रिस्पी कलर चेंज नहीं करना हमें और इसे ऐसे ही हम कलछी से एक प्लेट में निकाल लेंगे। डार्क कलर नहीं करेंगे, सिर्फ हल्का कलर ही रहने देंगे और इसे हम कलछी से निकालेंगे। अगर आप चाहें तो इसे चलने से भी निकाल सकते हैं क्योंकि ये बूंदी छोटी-छोटी होती है। देखिए इसमें कुछ बूंदियाँ गोल मटोल छोटी-छोटी बनी हैं, कुछ बड़ी-बड़ी भी बन गई हैं। इसका मैं आगे बताऊंगी कैसे करना है आपको। और बाकी दूसरा बैच भी हम इसी तरह से बनाएंगे। पहले हम ग्रेटर को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। देखिए आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट तरीके से बूंदी हमारी बनी हुई है। बिना झारे के ही कितने अच्छे से हमने बूंदियाँ बनाई हैं। अगर आपके पास झारा हो तो आप झारे से भी बना सकते हैं।
इस बैच को भी हमें इसी तरह से लाइट कलर में ही निकाल लेना है, डार्क कलर नहीं करेंगे। ये भी बूंदी हमारी अच्छे से सिक चुकी हैं। अब इसे मैं निकाल के दिखाऊंगी आपको चलने से। चाय छानने की चलनी होती है, उससे हम इसे निकाल लेंगे। और हाँ, इसे हम निकालेंगे एक बड़ी चलनी में, जिससे इसका ऑयल नीचे निकल जाए। एक्स्ट्रा ऑयल एक प्लेट में आ गया है। और देखिए सारी बूंदी हमारी बनके तैयार हो चुकी हैं। और जो बड़ी-बड़ी बूंदी थी, आप बताऊंगी उसका क्या करना है। इसे बड़ी-बड़ी बूंदी को हम अलग निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। आप चाहें तो इसे रायते में डालकर भी खा सकते हैं या फिर इनका लड्डू ही बना सकते हैं। देखिए छोटी-छोटी बूंदी ये बची हैं और जो बड़ी बूंदी थी अब उसको हम लेंगे और इसे अच्छे से हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो ग्रेटर में डालकर भी क्रश कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे हाथ से ही क्रश करके इसमें डालूंगी क्योंकि ग्रेटर में ज़्यादा पाउडर बन जाएगा इसका। और बिल्कुल बूंदी की शेप में आ गई हैं। इसे छोटा-छोटा क्रश करके हमने इसमें डाल दिया है। छोटी-छोटी बूंदी को क्रश नहीं किया है, छोटी-छोटी बूंदी के साथ बड़ी-बड़ी बूंदी को हमने क्रश करके मिक्स कर दिया। और टिश्यू पेपर पे देखिए कितना ऑयल आ गया है। अब जितना हमने बेसन लिया था उतना ही हमें लेनी है चीनी। डेढ़ कटोरी हमने चीनी लिया है, आप चाहें तो कप भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर डालूँगी डेढ़ कटोरी पानी। देखिए मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया। गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और इस चीनी को मेल्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। इसे चलाते जाएंगे बीच में एक दो बार। अब इसमें डालेंगे जो हरी इलायची है उसका पाउडर। अगर आपके पास हरी इलायची का पाउडर हो तो वो डाल दें। मैंने यहाँ पर ये कूट के डाल दी है। अब इसमें मैं डालूँगी येलो कलर का फूड कलर। यहाँ पे मैं येलो वाले लड्डू बनाने वाली हूँ। अगर आप ऑरेंज वाले बनाने चाहते हैं तो ऑरेंज वाले भी बना सकते हैं। देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो चुकी है, थोड़ी सी बची है, इसे भी मेल्ट होने देते हैं। चलिए अब चेक करते हैं चाशनी। चाशनी हमारी चिपचिपी होनी चाहिए, एक ना कि एक तार या फिर पतली भी नहीं होनी चाहिए। इसे अब देखिए बिल्कुल परफेक्ट चाशनी हमारी बन के तैयार हो चुकी है। और जो सारी बूंदी हैं वो हम चाशनी में ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए टिश्यू पेपर पे कितना ऑयल निकल के आ गया है, इसलिए हमें टिश्यू पेपर लगाना ज़रूरी है। अब चाशनी में हम बूंदी को मिक्स कर देंगे। देखिए कितनी गोल मटोल अलग-अलग बूंदी हमारी दिख रही है। अब इसमें डालेंगे हम खरबूज के बीज या इसे आप मगज के बीज भी कह सकते हैं। डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर हम छोड़ देंगे। बीच में एक दो बार चला देंगे। देखिए चाशनी को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है बूंदी ने। चलिए इसे ठंडा करने के लिए निकाल लेते हैं एक प्लेट में। हम इसे निकालते हैं एक थाली में। इसे ठंडा करने के बाद ही बांधेंगे लड्डू, गरम-गरम में नहीं बांधेंगे इसके लड्डू और हाथ भी जलेंगे। इसे ठंडा होने के बाद ही बांधेंगे। अगर आप चाशनी में कंजूसी करेंगे तो आपकी बूंदी नहीं बंध पाएगी।
देखिए बूंदी अच्छे से ठंडी हो चुकी हैं। अब आप कोई चम्मच या छोटी चम्मच ले सकते हैं, उस एक साइज़ के लड्डू बनाएँगे और इसे हम दोनों हाथों से बांधेंगे। देखिए कितनी आसानी से हमारे लड्डू बन रहे हैं। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल एकदम हलवाई जैसे लड्डू। अभी ये ताज़ी ताज़ी है, थोड़ा गर्मा गर्म है तो इसलिए थोड़ा चिपचिपा लग रहा है, वरना ये बाद में बहुत अच्छे लड्डू बन के तैयार हुए हैं ठंडा होने के बाद। और देखिए अगर चाशनी कम होगी तो हमारे लड्डू नहीं बन पाएँगे, इसलिए चाशनी थोड़ी ठीक ही होनी चाहिए। और एकदम आसान तरीके से हमारे लड्डू बन के तैयार हो रहे हैं गोल मटोल। और आप लड्डू बनाइए और रामलला को भोग लगाइए और सबको प्रसाद बांटिए। देखिए मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं। इसी तरह से आप कब बना रहे हैं रामलला के लिए लड्डू, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा like, share, comment and subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल एकदम हलवाई जैसे लड्डू। मार्केट में ये बहुत बहुत महंगे मिलते हैं, इसलिए अपने घर पे ही बनाइए। सिर्फ डेढ़ कप बेसन से डेढ़ किलो लड्डू। देखिए मेरे लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। चलिए मैं इसे करती हूँ एक स्टील के डब्बे में पैक। मुझे लगाना है रामलला का भोग इन लड्डुओं से। चलिए मैं तो इन्हें कर देती हूँ डब्बे में पैक। और प्लीज़ आप लोग ज़रूर देखिए वीडियो, पूरा ही देखें, आपके लड्डू कभी ख़राब नहीं होंगे। इस तरह से आप लड्डू बनाएंगे तो कभी ख़राब नहीं होंगे। राम आएंगे तो रुचि रुचि भोग लगाऊंगी। लड्डू बनके तैयार हो चुके हैं। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.